Very very good morning all of you. Now आज हम जिस टॉपिक पे डिस्कस करेंगे वो है कंपनीज के टाइप्स के ऊपर। देखिए, मैंने एक जगह ये अपने फ्रेंड्स को सुनते हुए दिखा था कि प्राइवेट लिमिटेड का मतलब होता है कि प्राइवेट कंपनी और बाकी जो कंपनी है जो प्राइवेट लिमिटेड वर्ड नहीं लगाती है और केवल लिमिटेड वर्ड लगाती है, उस वो होती है गवर्नमेंट कंपनी। तो ये ऐसा नहीं है। अब हम समझते हैं कि एक्चुअल में प्राइवेट लिमिटेड और लिमिटेड वर्ड का मतलब क्या होता है। लेकिन फर्स्टली हम ये समझते हैं कि ये वर्ड होते कहाँ पर है। तो आपने जितनी भी कंपनियों के नाम सुने होंगे, एक्स वाई जेड लिमिटेड या X Y Z private limited, आपने एक चीज़ हमेशा नोटिस की होगी कि अगर उसका पूरा नाम लिखा हुआ है तो वहाँ पे दो वर्ड उसके एंड में हमेशा लिखे हुए रहेंगे, दोनों में से एक वर्ड या तो उसके एंड में लिखा हुआ रहेगा प्राइवेट लिमिटेड या फिर रहेगा लिमिटेड। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो आप किसी भी कंपनी को आ, का नाम पढ़ के देख सकते हैं। लाइक जो भी आप प्रोडक्ट यूज़ कर सक, करते हैं उसके अंदर आप उस कंपनी का नाम देखिए, वहाँ पे वो अपना पूरा नाम लिखती है। तो अगर कोई कंपनी उसको मैन्युफैक्चर कर रही है, उसको मार्केट कर रही है या उसको आ, वो सेल कर रही है, तो वहाँ पे उसका पूरा नाम लिखा हुआ रहेगा और उसके एंड में या तो प्राइवेट लिमिटेड वर्ड यूज होगा या फिर लिमिटेड वर्ड यूज होगा। नाउ जब हम बात करते हैं प्राइवेट लिमिटेड की या लिमिटेड की, तो इनका हम आ, कई बार मीनिंग ले लेते हैं, आ, जिनको नहीं पता होता है वो कि private limited means private company and private company and limited का मतलब हो गया कि चूंकि इसके आगे प्राइवेट नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब हो गया कि वो गवर्नमेंट कंपनी है। लेकिन ऐसा नहीं है, ये एकदम गलत अवधारणा है। इसकी सही अवधारणा क्या है या सही इसका मीनिंग क्या है, लिटरल मीनिंग क्या है इसका, वो आज समझते हैं। देखिए, कोई भी कंपनी जब रजिस्टर्ड होती है, यानी कि जब भी कंपनी का रजिस्ट्रेशन करवाया जाता है, तो कंपनी को बोला जाता है कि आप दो चॉइस करिए, अपने कंपनी को आप किस तरीके से आगे लेके जाएंगे। उस चॉइस के आधार पे उन्हें दो नाम में से एक नाम चुनना रहता है, या तो वो प्राइवेट लिमिटेड लगाएगी या फिर लिमिटेड, और ये डिपेंड करता है कि वो कौन सी चॉइस करती है। नाउ ये चॉइस क्या होता है, यानी कि इनमें डिफरेंस क्या होता है, ये डिफरेंस के बेसिस पे उन्हें प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड वर्ड यूज करने को दिया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले हम समझते हैं ये लिमिटेड वर्ड का मतलब क्या होता है, क्योंकि ये दोनों तरह की कंपनियों में आ रहा है। तो देखिए, लिमिटेड वर्ड का मतलब होता है कि जो कंपनी है उसकी जो लाइबिलिटी है, क्योंकि एक लाइबिलिटी रहती है जब भी आप आ, कोई काम करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, तो आपके ऊपर एक लाइबिलिटी आती है to pay the money from which you have lended, यानी कि आपने जिससे पैसा लिया है उसको आपको वापस पैसा देना है। तो ये एक लाइबिलिटी आपके ऊपर रहती है। तो ऐसे में कंपनियों की ये जो लाइबिलिटी है वो लिमिटेड होती है। सर लिमिटेड होती है का क्या मतलब कि जितना पैसा दिया उतना ही देना होगा, ज़्यादा नहीं दे सकते, यही है ना? नहीं, ऐसा नहीं है। तो देखिए, मान लीजिए कि कोई कंपनी है, वो अपने शेयर होल्डर से, ठीक है, थोड़ा मैं डिटेल में जा रहा हूँ। तो कोई कंपनी अपने शेयर होल्डर से पैसा लेती है, आपको सबको पता है। नो जो कंपनी अपने शेयर होल्डर से पैसा लेती है, यानी कि अपने जो उनके कंपनी के मालिक आप कह सकते हैं उनसे जो पैसा लेती है उसको करके कंपनी में डाला जाता है और वो कंपनी फॉर्म की जाती है। नाउ कंपनी के अंदर केवल मालिकों का ही पैसा नहीं लगा होता, बल्कि कंपनी लोन भी लेती है, ठीक है, जिसे हम एक तरीके से लाइबिलिटी बोल सकते हैं। कंपनी ने लोन ले लिया, अब कल को कंपनी ने अपने जो जितना उन्होंने मालिक से पैसा लिया था उससे ज़्यादा का उन्होंने लोन लिया, ठीक है, या उससे कम भी लोन है, आप मान के चलिए लेट सपोज कि सौ रुपये का आप मालिक से लिया था और उन्होंने सौ रुपये का ही लोन भी ले लिया, ठीक है, ये दोनों हो गए। अब क्या हुआ कि फ्यूचर में चल के डेढ़ सौ रुपये का नुकसान हो गया, या एक काम करते हैं इसको आ, करते हैं कि ढाई सौ रुपये का नुकसान हो गया, ठीक है, तो कंपनी के जो मालिक है वो इस सौ रुपये के ही लाइबल है, यानी कि वो इन सौ रुपये को चुकाने के लिए, और अगर जैसे कि ज़्यादा ज़्यादा नुकसान हो गया, जैसे मान लीजिए सबसे पहले डेढ़ सौ का नुकसान करते हैं, तो डेढ़ सौ का अगर नुकसान हुआ है तो ऐसी सिचुएशन में केवल वो पचास रुपये जो नुकसान हुआ है, जो पचास रुपये बचे, ठीक है, ये दो सौ रुपये थे तो दो सौ रुपये में से जो पचास रुपये बचे केवल वो ही चुकाएंगे। मान इसका मतलब क्या हुआ कि कंपनी अपने अपनी लाइबिलिटी जो है वो लिमिटेड रखती है। ऐसा नहीं है कि आप उसके मालिकों को पकड़ के और पैसा मांग सको अगर आपको ज़्यादा नुकसान हुआ है तो भी। अब थोड़ा सा इसको डिटेल में समझते हैं कि प्राइवेट लिमिटेड और लिमिटेड वर्ड का मतलब क्या होता है। तो देखिए कंपनी में मैंने आपको जैसा कहा कि शेयर होल्डर्स होते हैं, ठीक है, वो कंपनी के मालिक होते हैं, वो कंपनी के हर डिसीजन में अपना योगदान देते हैं, वो कंपनी के हर डिसीजन लेते हैं, ठीक है, डे टू डे डिसीजंस को वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को छोड़ देते हैं, बट मैक्सिमम डिसीजन जो है वो शेयर होल्डर्स के द्वारा लिए जाते हैं। अब शेयर होल्डर्स जो डिसीजन लेते हैं उन्हीं के आधार पर इसको क्लासीफाई किया गया है। क्लासीफाई कैसे किया गया है कि अगर अगर आपको limited number of share holders रखने हैं, लिमिटेड कितना है, तो देखिए ये लिमिट है 200 की, यानी अगर आपको ऐसी कंपनी बनानी है जिसके शेयर होल्डर्स केवल 200 तक ही लिमिटेड रहेंगे, ठीक है, पहले ये संख्या 50 हुआ करती थी, अभी इसको बढ़ा करके 2013 में जो एक्ट आया था उसके अंदर इसको बढ़ा करके 200 कर दिए। यानी क्या हुआ कि अगर आपको केवल अपने शेयर होल्डर्स की संख्या 200 तक ही रखनी है तो आप प्राइवेट लिमिटेड वर्ड यूज करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आपको अनलिमिटेड रखनी है, जैसे कि अगर आप रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात करें तो वहाँ पे करोड़ों शेयर होल्डर्स है। अगर आप बात करें टाटा मोटर्स की, या आप बात करें टाटा कंसल्टेंसी की, या आप बात करें विप्रो की, या आप बात करें H D F C bank, S B I bank, इन सब के लाखों करोड़ों शेयर होल्डर्स हैं। तो ऐसी सिचुएशन में जब आपको इन्फिनाइट रखने हैं, यानी कि आपको नहीं पता है कि कितने होंगे, लाख होंगे, करोड़ होंगे या अरब तक भी जा सकते हैं, तो आपको उस कंपनी का रजिस्ट्रेशन लेने के बाद आपको उसे लिमिटेड वर्ड यूज करवाना रहेगा, आपको limited use, limited word use करना है। तो ये कैसे पता चलेगा कि सर हमको प्राइवेट लिमिटेड लगाना है या लिमिटेड रखना है, ये आप अपने हिसाब से डिसाइड करते हैं कि अगर आपको फ्यूचर में जाकर के 200 मेंबर्स ही रखने हैं, 200 शेयर होल्डर्स ही रखने हैं, तो आप प्राइवेट लिमिटेड के लिए अप्लाई करिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि मुझे फ्यूचर में इन फ्यूचर कुछ ज़्यादा शेयर होल्डर्स रखने हैं जो कि 200 से ज़्यादा होंगे ऑफकोर्स, तो फिर आप लिमिटेड वर्ड यूज़ करिए। आप बाद में भी इसे चेंज करा सकते हैं, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आपको बस प्राइवेट लिमिटेड अगर आपके पास है तो आप लिमिटेड वर्ड के अंदर कन्वर्ट करा सकते हैं और बाद में लिमिटेड से प्राइवेट लिमिटेड में भी हो जाता है। तो ये कोई इशू नहीं है कि आप बाद में कन्वर्ट नहीं करा सकते। आप रजिस्ट्रेशन जब कंपनी का हो तब प्राइवेट लिमिटेड करवा के बाद में लिमिटेड में कन्वर्ट करवा सकते हैं, या लिमिटेड में है तो प्राइवेट लिमिटेड में भी कन्वर्ट किया जा सकता है। अब इसके साथ साथ एक रिस्ट्रिक्शन और होती है जो शेयर होल्डर से रिलेटेड ही है। हालांकि इनमें कुछ डिफरेंस और भी है जो कि रेगुलेटर से सॉरी जो कानून के आस, आ, के लिए है, यानी कि जो आपको नियम रूल्स जो पालन करने हैं उनके आधार पे, जैसे कि इसके लिए अलग नियम है और इसके लिए अलग नियम है, तो हम उसमें नहीं जाएंगे। हम यहाँ बेसिक डिफरेंस की बात करेंगे कि क्यों प्राइवेट लिमिटेड यूज़ किया जाता है और क्यों लिमिटेड वर्ड यूज़ किया जाता है, और आप किस तरीके से अगर आप प्राइवेट लिमिटेड पढ़ रहे हैं तो उसका मतलब आप समझिए कि इसका मतलब है कि ये एक small group of small group of persons के द्वारा ये कंपनी हैंडल की जाती है, जो कि मैक्सिमम हो सकते हैं दोस्तों। लेकिन अगर आप लिमिटेड वर्ड देखते हैं तो इसका मतलब है कि उस कंपनी में ज़रूरी नहीं कि है, लेकिन अगर उस कंपनी ने लिमिटेड वर्ड यूज़ किया है तो इसका मतलब है कि वो अपना एक लार्ज ग्रुप ऑफ पर्सन्स के द्वारा ये चलाई जाती है, यानी कि लार्ज ग्रुप ऑफ पर्सन्स के पास इसके शेयर होल्डर्स होंगे, sorry large group of persons के पास इसके शेयर्स होंगे। तो ये हो गई बात। ज़रूरी नहीं है ऐसा हो कि लिमिटेड, मान लीजिए कि आपने लिमिटेड वर्ड यूज किया, बट ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपके पास लार्ज नंबर हो ही हो। हो सकता है कि आपके पास पचास शेयर होल्डर्स ही हो, बट आप लिमिटेड वर्ड यूज़ कर रहे हो। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपके पास large number of share holders हो, लेकिन आप कर सकते हैं with the limited word. Okay, दूसरा जो इनके ऊपर आता है वो है कि जो लिमिटेड कंपनी के शेयर्स होते हैं, शेयर होल्डर्स होते हैं, वो एक दूसरे के साथ ही अपने शेयर्स जो है वो सॉरी जो प्राइवेट लिमिटेड के जो शेयर होल्डर्स होते हैं वो अपने शेयर्स एक दूसरे के साथ ही एक दूसरे के साथ ही सेल और परचेज कर सकते हैं। पहली बात, बाहर के किसी व्यक्ति को वो सेल परचेज नहीं कर सकते। और अगर उन्हें करना है, लेट सपोज कि किसी बाहर के व्यक्ति को मैं ले आऊँ और मैं कहूँ कि लाइक ठीक है ले लो, तो ऐसा नहीं होता है जब तक कि सभी शेयर होल्डर्स उसको सहमत ना हो। यानी कि अगर कंपनी किसी बाहरी व्यक्ति को शेयर होल्डर के रूप में लाना चाहती है, लाइक पचास व्यक्ति पहले से हैं और इक्यावनवे को ला रहे हैं, तो उन पचास की सहमति जरूरी है कि हम इस इक्यावनवे परसेंट को लेके आ रहे हैं। वहीं प्राइवेट लिमिटेड में, सॉरी लिमिटेड वर्ड में ऐसा नहीं है, वहाँ पे आप मेजोरिटी शेयर होल्डर्स ला करके ऐसा कर सकते हैं। जैसे हम बोल सकते हैं कि issue of capital, issue of capital इसे बोला जाता है इस तरीके से।
ठीक है, तो ये हम किसी और वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, बट यहाँ पे कुल मिला के ये है कि आप एक दूसरे के साथ भी शेयर ट्रांसफ़र करने में या किसी और व्यक्ति को यानी कि बाहरी व्यक्ति को शेयर ट्रांसफ़र करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। जबकि प्राइवेट में क्या होता है कि अगर आपको किसी बाहरी व्यक्ति को, यानी कि मेरे पास शेयर है और मैं अपने उस ग्रुप ऑफ पर्सन्स के अलावा उन, आ, उन लोगों के अलावा किसी बाहरी व्यक्ति को शेयर ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ तो फिर मुझे उन सबकी अनुमति लेनी पड़ेगी। जबकि लिमिटेड वर्ड में ऐसा नहीं है, उसमें मैं अपने शेयर किसी बाहरी व्यक्ति को भी ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, मुझे किसी की अनुमति लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर कंपनी को भी अपने शेयर्स और ज़्यादा बढ़ाने हैं, किसी और को भी इशू करने हैं, तो वो भी ऐसा कर सकती है। उसको भी ज़्यादा मतलब एक आ, क्या होता है कि एक बहुमत पारित करवाना है, सबकी अनुमति लेने की ज़रूरत नहीं है, और वो बहुमत से फैसला पारित करवा करके बाहर के शेयर इशू करवा सकती है। तो आज का वीडियो बस इतना ही। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you very much, have a good day, bye.